कि राधे राधे टू आल आफ यू बेलकम टू पढले वेटा मोका है आया माकाफ भाजपई और आज हम आपके लिए होटी कल्चर का पूरा निचोड लेक्या है और वो उसका सोर्स है वो नीम रा सुन्डा ठीक आपके पास किताब हो उपन करके रख लेना और नहीं तो मेरे मुखेता उन्हों के लिए है जनका भी साथ दिन बाद एक्जाम रगा हुआ है क्योंकि इसमें बहुत बहुतरी तरीके से एक गंटे के अंदर मुस्किल से एक गंटा लगेगा आपको पूरी हर्टे कल्चर रिवीजन कर लेंगे तो जो बच्चे बेसिक से चाहते हो उनके बिटामीन एक पाई आती है वह पाई आती है और ताली सो इंटरनेशनल यूनिट इस बात बताओ आम के अलावा ऐसा कौन सा फल है जिसमें अधिक पाई जाती है तो वह पाई आती है तो यानि 2020 इंटरनेशनल यूनिट फ़ड़ा पीछे आवाज आ रही है क्योंकि घर पे तो इसका खाने यूग भाग क्या होगा यानि इडिवल पार्ट क्या होगा तो इसका इडिवल पार्ट होता है वह मीजोकार्प होता है ठीक है अच्छा अब देखो आम में जो मुकिता परागण होता है यानि जो पलिलेशन होता है वह होता है हाउस फ्लाई से अगर कुश है और पूरे वर्ल्ड में भारत में हुगाया जाता है यह आप सब जानते हो अच्छा आम में अगर पुछते हैं विटामीने से अधिक होती है विटामीन का फानिटिफिक नहीं रेटिनॉल बीवन का थाइमीन बीटू का राइबोफलेबिन बी-3 का निकोटेनिक एसिड बी B7 का बाइटिन, B9 का फॉली एकशीड, B12 का साइनोकोलावीन, BD का बहु सारी-Bitamine D का कैलसीफिरॉल, Bitamine K का फिलयोक्यूनान बड़ी स्मीड में जैसे हम बोल रहे हैं आपको ऐसे ही याद होने हैं क्योंकि ये क्वेशन आपके एकजाम में बहुत आते हैं अच्छा, यानि कि निर्यात की जाती है, तो वो आपकी है, अलफांसो, आप सब जानते हो, अच्छा, आमके ऐसी कौन सी परजाती है, जो नौर्थ इंडिया में अधिक होती है, दसेरी, आप सब जानते हो, कौन सी परजाती है, जो साथ इंडिया में होती है, वो होती है, बागन पल्ली कौंसी होती है बागन परली आच्चा हम कि इसे कौंसी प्रसारी है जिसमें तो ङुइपंची परती से जाज आती एम की सब्सक्राइट ही है इनीय दीश ही होती है म०्यस तो हाइज डेंशिटी से होती है अपकी हांटर्पाली कितनी 2.5 x 2.5 m2 अच्छा इसे आप से 16 सो प्रांट उसके पर हेक्टर लग जाएंगे अब एक बात बताओ आम के इसे कौन सी प्रजाती है तो सबसे अधिक मीठी होती है तो आप सब जानते हो अराम से 4 आम खाये होगे बिला मीठा होता है तो चौसा आम सबसे अधिक मीठा होता है अच्छा लेकि सर्जी हमें यह तो नहीं पता कि आप लोग कहते हो कि आम जो अमिया होती ही बड़ी खटी होती है तो उस अमिया के अंदर विटामिन C होती है तो ऐसी कौन सी आम की प्रजाती है जिसमें सबसे अधिक vitamin C पायाती है तो vitamin C बेटा पायाती है Bombay Green में किसे पायाती है? Bombay Green में अच्छा सरीजी आपने ये question तुमें बताये नहीं कि आमकी ऐसी कौन सी प्रजाती है जो हमारे इंडिया में या यह नहीं बहुचेगा जिसमें TSS अपने होता TSS क्या होता है? TSS होता है Total Solvely Solid बड़ा speed में बोलने क्योंकि हमकी पूरा topic खतम करना है अब कौन सी प्रजाती जिसमें सबसे दिर TSS पाया जाता है JBR में किने होता है? JBR में अच्छा ये तो normal question रोक है अब थोड़े से question जो आपकी advance level के होता है जैसे कि यह पूस्ता है आम की कई cross पूसे आता है जैसे कि आप से पूस्ता है कि आम की ऐसी कौन सी प्रजाती है जो गउआ इसे याद रखो अरका अनमोल क्रास है अलपार्ट जनारदर पसंद का हम लोग नहीं बोलते है अब आमरपाली के ट्रिक आप सब जानते हो DNA वाली ठेक DNA दसेरी निलम क्या बनता है आमरपाली और मलिका का भी हम पताया था उनको आफ्लाइन क्रास में ठीक जो बच्चे नहीं वो यहां देख लें तो यहां से आप लोग याद कर लेंगे कोई दिक्रत नहीं होगी अच्छा तो निलम और अलफांसो क्रास क्या है रतना अब आम से कोश्चन आता है पचेती प्रजातियों से ठेक क्यां की कौन से प्रजातिय से पचेती है कहीं पूछा गया उसकी छोटी ही ट्रिक है कहानी है हुआ क्या इस पीडिम बोलेंगे क्योंकि कम टाइम है हुआ यह कि भाया तुम आराम से ले लिए इन्वेस्टिम एडिविशन या एडिविशन कहीं अच्छी का जाब ले और उसको लेकर का नाम ता निलम girls लेकर कहीं पार्क में अरख मैंने लेगे लेकि तुम से एक गलती हो गई गलती ही सक भाय कि अपने दोस्ते boys लगला तुम अपने दोस्ती यारी निवाने वाले उसको लेके गए तुम मतलब जो सुन रहे हो अच्छा तो हुआ यह कि तुम ही लेके गए अब नीलम जो है आराम से बैटी हुई थी नीलम ने कहा फर्जी वो फर्जी क्या नीलम ने कहा कि हम पेटीज खाएंगे टेक तुम पेट जब अगले दी तुम उमको मिले नेक्ट डे तो अमने तुमको बुलाया हमने का बिटा तुम्हारी जो मन पसंद नीलम थी उनको चुम लिया इसने पीछे से ठेक आप देखो अब इसको बार बार एक्स्प्लें नहीं करेंगे बही करें बता चुके हैं अब देखो तुम् पीछे मतलब पचेती प्रजातियां इस अभी कैसी प्रजातिया है पचेती है यह कुछन कई बार चुका है मलिका नीलम दसेरी तो पूछ लंगडा पूछी गई है अब देखो आगे बड़ो अब बात करें इसके डिजीज की टेक डिजीज में इसमें मेंगो हापर सबसे खत और किसटें यह तो रहे गया मुख्य को कामर्सील प्र्रपेकियस लौता है अंडाट इसके अलावा है और मारी इसके और साफ्ट इंडियस पूट के रहने बहुती यह गुजरात एंगलिकुट्शा एंश्वाहाई है कुछ से कोशन रहे पर हैं ल inning आपका आहमका जो जो क यह मेंगो में लगता है माल फारमेसन के प्रतों रचू होती है वह बाहदुर अलिव इलाइची छुपाई बताहे हैं भाभाधूर अलिव इलाइची हाओ मेंगो माल पार पेषां से चुटकार आपाओ तो यह बहादुर अली विलाई है इसके लाए जो शुप्टिबल रायटी निवी जो समयदन सील होती है तो तो सबसे जदा जो फ्रूट न चापस होती है जिसे बोलते हैं हम लोग साइस उगंदा साइस दौतापार यूक्ट में केसरत करता से सब लिखा हुआ है अपने मन से नहीं नहीं पता हुआ है इदो को सब क्राफ लिखें उम्हें पढ़ लेना और पॉल्यव्रानिक पॉलीव्रानिक बात करें तो मेरे दुई याद रखो ओलूर चंदरकरन इसके लाव बैलाव कोलंबन आम में सबसे अधिक क्रोमसों पाए जाते हैं इसके अंदर ठीक याद रखना अब देखो इंसक्त पेस्ट की बात करें तो मेंगो मिलीवग इसमें काफी खत्रनाग लगता है ड्रोफी आम इंजी फिरा बोलते हैं यह मेजर पेस्ट है लेकिस सबसे डेंजरस नहीं यह देंजरस पेस्टिक में आता है इंपरी टॉड़क एकंस उनी इसमें बहले लिखा हो लेकिन जो सही नालीज भो बतार है अच्छा इस्टिंबडर तो जानते ही ओ बैक्टो शिरा रूफी इसे याद होंगे इस जम्य सैंट्वित अपने मोबायल में अपने दोस्तोंके नाम सिफ करड़ो हमारे जो प्रीमित्र है उनका न मसेफ किये बैक्टो शिरा रूफी में कुलाता रहा है हमको जतकुंटा रूखिक कर लिया करो अच्छा डिजीज की बात करने तो पाउडरी मिल्डी ओडिये मेंजी फेरा और फरबरी मार्श में काफी ज़्यदा अटेक करता है करती हों डाल देते हैं यह सभी देखने हैं आच्छे से माल फार्मेशन मुजरिय मौनली फार्म ठीक याद रखना बंगरी चौशाद हो लिखा हुआ है यह कुशन बहुर आता है कि भाई साफ मेंगो माल फार्मेशन के नियंतर के लिए क्या डालोगे मेंगो जब आफसें में नहीं होता है आफसें के भट्टों से गेस निकलती उससे लगता है सभी कॉमन कोशन है खूब आते हैं सल्फ और कार्बन मोनो अक्साइड से लगता है ठीक यह निकलते हैं नाटोजन की अधिकता भी कहीं के लिखा रहता है एक क्लिमेटर दूर रखो बोरक्स डाल दो बोरक्स में जो है ग्यार अरका पुनीत है अनमोल है और रतना है अरून रतना पुनीत इस सबके करास भी आद रखना एक इस पेफरी दसरी लेगणा चौसा है बहुत देखी जाती है अच्छा आप देखो रेगुलर वेरिंग बाराटी कों सी हैं आमरपाई नीलम रतना अच्छा कभी-कभी आता पॉली मौनेम्ब्राणिंग बात करेंगे तो चौसा दसेरी लंगडा चौसा से चा निकालो दसेरी से दा निकालो लंगडा से ला निकालो और जोड़ दो और एक बार तुमने किया ठ अच्छौसा दसेरी लंगडा इत्थुट्री बना लेना अपने आप बता दो दिये यह अब देखो अब बनाना एक मिटको पानी पी लें ठीक है अब बनाना जी प्रखनी चाहिए ना बनाना अब देखो बनाना का फांटी मिरम क्या होता है म्यूशा पेराडीस या का ठीक फेमिली क्या होती है मियूशी होती है क्रोम्सों कितने होता है 22,23,44 ठेक अच्छा अब देखो अपने इंडिया में सफसेदिक बनाना तमिलाडू में होता है और पूरे वर्ल्ड में इंडिया में सफसेदिक बनाना होता है यह सब आप जानते हो बनाना का सवाड सकर होता ह उसका वेटिए कितना होता है 750 ग्राम होता है ठीक और बनाना में जो करते हैं वह प्रपेकेसं करते हैं ठीक अच्छा आप देखो बनाना में बेज़िती पार्ट सट पर पिर पाए जाती है कि डवलेमेंट आफ फूर्ट बिदार फटलाइजाइशन ठीक है आप देखो डिप प्रपगेशन करते हैं उन्हों हम लोग क्या बोलते हैं पीपर्स बोलते हैं हाई डेमफिनी के लिए 1.2 1.2 मीटर स्कार इसमें जगा होनी चाहिए ठीक है अच्छा बनाना की बराइटी जाधर पुछी जाती है बनाना के इतना होता है 13 डिगरी सेल्सेस होता है अच्छा अगर बात करें तो बनाना में जो हम लोग बराइटी पढ़ते हैं वो बराइटी हैं ड्वार्फ केवेंडरस रोबस्टा रस्थली होंडा पूबन चंपा नेंडरन याद रखो नेंडरन चंपा रस्थली यह तीन बनाना में पसेजाते हैं आएक चाहां बनाना में बनाना में बनाना म लगतें नाम नहीं लगता इन मे ओनाता है समर्म इसको बच्छाँ में नगता है डांचितो अवा में लगता है किसुम में करता है थे कि असले एह घटा को सिटे नुगड़े लगता है यह एक बचपेयर में घ्रवे सिंटोगी सह शुल में ट्रेइक किे आ के जाता चालंगर किसम और सुर्ट करनेन समाचीड Schr Yoshi' अलग अलग नाम लिखा रही है ॥ hurt कोजम पोलिटम साइडिकस कॉसमापीटस सौडिकस ठेक다 यह मोनोफेक पेस्ट होता बनाना में जाराफ अगरे में आता है मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन है एफिड से एफिड का फांटिवियम क्या होता है पेंटालोनिया नाइगर नर्बोसा ठीक बंची टबारस का पहलाता है उससे याद रखना एफिड मोस्ट कामणूरो प्रूट में आता है मेंडारिन का नाम है उन है क्या है कि थेघ में अच्छा हैने बहुत कामण होता है मेंडारिन जो है अगर बात करें तो इसमें एक चीज़ा बहुत इसमें स्पेसिंग रखते हैं रखते हैं किती रखते हैं 6 6 मिटर रखते हैं ठेक अच्छा किन्यों जो है वो सबसे पहले है एच्वी व्रॉफ ने विक्सित किया तो 1935 में और इंडिया में यह इंट्रीउस कराया गया किन्यो किन्यों करते हैं वो ट्राय और सिट्रेस से करते हैं ठेक यह तरीका का मैथड होता है बाराइटी की बात करें तो लड्डू कुर्ग किन्यों यह सब कैसी ब्राइटी है में ड्ड़ू कुर्ग किन्यों किन्यों जो है किंग मेंडारिन और बिलियम लीफ मेंडारिन का क्रास पहले किंग आता है यह कहां का हो तो बता चुके हैं स्ट्रस साइनेंस होता है प्री हार्वेस्ट फूड्राव इसमें बहुत होता है याद रखना और टूफोरी से को कंट्रोल कर सकते हैं 20 ppm में रंगापुर लाइम जो है वो बेस्ट रूट स्टाक है फोर मुसंभी के लिए रंगापुर लाइम बहुत इंपर्टन है इसमें टी वेडिंग या पैच वेडिंग करते हैं मोस्ट कामन है इसमें सुट औरेंज में ब्लाइट के बात करें तो स एफिड लाइम या सावर लाइम बोलते हैं एफिड लाइम जो है मुक्हिता सीड से प्रोपगेट होता है यह बात याद रखना एफिड लाइम सीड से होता है पैच वेडिंग से क्या होता है वह आपका मिंडारिन होता है अब देखो चेटर्स केंकर जो है most seedless disease सब जानते हो acid lime में acid lime को जो variety बहुत पुछी जाती जैसे कि चंद्रकरन, प्रमालनी, मिथा चिकना और साइसरबती आपको सिर्फ दो याद रखनी है चंद्रकरन और प्रमालनी जो बहुत important है साइसरबती भी याद रखना क्योंकि यह tolerant होती है किसके बद ट्रिश्टेजर और केंकर डिजीज के प्रती है अच्छा नीवों की concept यह जो seedless है acid lime की seedless ब्राटी है चंद्रकदन है इसमें कुछ और लिखा है चक्रधर यही सही है चंद्रकरन कीसी और होती होगी एक हम वही चींजाद हो सामने लिए भोल दिये छक्रधर होती है चंद्रकरन पता 아닌 किसकी बोल रहे है चंद्रकरन ठिप्रथरे आं में हाया पौलियंबरानिक आं में की वही दिमाजते चंद्र होते कि हाथा त्रिस्ट्यजा लगता है और सीट्रस ग्रीन जो है माइक्रो प्लाजमा से लग जाती है अच्छा कोई बॉटर नहीं है फीजिलाजिक बात करें तो ग्रेनुलेशन ग्रेनुलेशन जो है हाइट टमप्रेटर से और रिलेटिव हुमिडिटी से लग जाता है यह जब इन येलो लीव फसित्रस मॉलिव डिनुम की कमी से पत्ती पिर्यावन में मद की कमी के ट्वा की से ऐसे बना लो पधी पमी मुझाती निवू की त्वा की कमी से आगे बड़ो डाइब क्वा और ऐ तो लेटेन लीव प्यख में पर्लाजमा से लगता है और जातर बारस में लग आगे बढ़ जाओ इसमें जो है मोस्ट इंपर्टेंट जो है वह आपका लेबन बटरफ्लाई है ठेक लेबन बटरफ्लाई जो है यह बैगिंग टेक्निक से कंट्रूल किया जाता है बांकी जो साइटिफिक अमने देख लेना एक बार टेक ग्रीनिंग डिजीज का बैक्टर होता है पपाया की फेमिली क्या होती के लीगेसी होती है पपाया में गुटसूत कीतने होते 18 होते है ठेक का उतपती सब्ट्रम propag अंध्यिको ए ठेक ट्रापेंग पाईया कई तोफ्टीट वह ठीवल प्रोटेंड अब सब जानते हो एक अच्छा अब देखो इसे पुला र 5 है ठेक इसके लाबा प्रजाति कौन कौन चीं है जो गईणो-डाईसियस प्रजाति यह कौन-कौन-टोंसी है वह आपकी है ताइवान और ताइवान है,推क है, सूर्या है, इसके लाबा सुर्या है, इसके लाबा सुर्या है, इसके लाबा में लिए जो प्रोपाइशन करते हैं वो सीड से करते हैं ठेक सीड़ेट की बात करें तो दो धाइसो से तीन सो ग्राम की सीड़ेट परती है ठेक है अच्छा अब देखो नॉर्ट इंडिया में फ्रोश्ट वाला कोई काम का निकमाल लिए हाँ बाटर लॉगिंग बाटर लॉगिंग के पर काफी ज्यादा होता है पूसा नन्ना में जो आइसो डिस्टेंस रखते हैं वो 1.25 इंटू 1.25 मीटर स्कॉार रखते हैं बेरी नाइस आगे ब बंखते हं निकीता स्कॉल फोला बांदर लिए फ्रोश्टेंस यृछमा वर्हें काफी डेम्पिंग अइसरए फ्रॉम्न से लॉच्वस एटना टार्यूसिस्कूर ग्ता है angels तरा नींक व्रहे लेजल उसके साथ नहीन से साथ यां चेशे के साथ है कौन है सूरिया ठेक खर कनी देलि मजे मजे को सूरियों लेता अच्छा करले न थो बसे कई बार बता चुकें सूर्या से कहां गया तईवान गया तो नहीं हो गया किसके साथ गया हनी के साथ कुर घंडी olduğ सब्सक्राइब मतलब इस अब कैसे याद रखो टाइबान कैसे यह पिंक वाली थे पुसा द्वार्फ याइन पंथ सीवनग्टी रत्रस गोल्ड पूसा नन्ना होती है सिए फाइब इसमें डायोसीज में लिखा वहाई है अज़े हमारा इस्टेंट हरी कल्चर से में पढ़ा था यह यह आपर तो दो दो आइब को अब अन्दर रखो क्या पता सियो थ्री हो मैं यह देख लो तुम बेटी हांत्रस गोल्ड, पूसा नन्न और पूसा जाइंट, यह सभी डायोसियस है, डीजी के गर बात करेंगे, तो डेंपिंग आफ बहुत खतरनाक है, यह लगता है, पीथियम, एफंडर मेटम से, ठेक, रिंग स्पॉट बारल से लगता है, याद रखना, पपया लीफ करल जो है बारस से होता है, और यह वाइट फ्लाई से ट्रांस्पिट किया जाता है, टेक, मेनेजमेंट की बात करें, तो आराम से मेनेजमेंट देख लो, इसमें, टिक, डाय मेथाइट करते हैं, पूछा नहीं जाता जातर, टेक, आप से पूछेगा पॉम गरने, यानि की अन अनार जो है highly drought tolerant crop है among fruits, यह question बहुत अच्छा है, सभी fruits में अनार जो है highly drought tolerant है, अनार कैसा है, climate, non-climatic है, यह बाद आपको comment बताओ, टेक, तो भया याद रखना, अनार कैसा है, non-climatic है, टेक, non-climatic है, बताना हमें आप, हाज आप ट्रिक बताएं, तुम लोंको साथ, नह होता है, ठीक, अब अनार में जो pigment होता है, वो anthocyanin के होता है, मतलब जो उसका लाल रंग हो जो होता है, अनार में जो मुक्यता प्रपगेशन करते हैं, वो hardwood cutting से करते हैं, अनार में जो edible part होता है, वो फल का प्रकार होता होता है, वेलस्टा होता है, जो edible part होता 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 है तेस्टा जूसी टेस्टा अग्षम होता है तेस्टा होता है अच्छ अभी आपर अनार में भी आती है बाहर तीन बाहर होंती ही अनार को का बातम है यह सबसे अच्छी बाहर मुर्ग होंसे मेंTr만 की तो अनार Правしょ बात करें तो प्रजाति में आती है जोती होती है डोलका होती है कैसे याद रखोगे लाग कुछ बना देया तुम लोगो के लिए बड़ा स्पीड में बोल ले ना मजबूरी देखो हुआ यह एक जोती नाम की लड़की थी जोती होती है जोती होती है जोती होती है तो जोती ह प्यार करनेक बाद अब ये ख़बर जो है किसको लग गई उसकी friend थी इसका नाम तर रूवि उसको लग गई और उसने यह बात क्या किया यह बात सब को मता दी टेक उसका ढोल पीट दिया, बिल्クूल, जबुरा, किसी लड़की का बारे में, धोल पीट दो गया, पूरे गाउंग पता लगिया, सब को पता लगिया, अब यह बात भीया मंई को पता लगी उनकी, लेकिन उनकी मंई बिल्कूल, आखों पती वाणते हैं, उनकी मंदारी ने बि भाई साब बड़ी समस्या हो गई, मिर्दिल सुबा उसका था ठीक है, भागने के बाद उसने तो सोचा था कि बड़ा उसकी लाइफ वंडरफुल बीटेगी, अच्छे तरी बीचेगी, लेकिन भाई उसने इस बाद पर अमल नहीं किया, और वो चली गई, और बाद में दान लड़की का नाम हो, भाई साब यहां सरी व्याद कराया जा रहा है, ठीक हो इतनी स्पीड मेट्रिक बनी है, क्या आप भी नहीं जनते हैं, अब देखो, हम थोड़ा तेज बोलने मजबूरी है हमारी, ठीक तोड़ा अर्जस करो, क्योंकि बहुत पोई बताना है आगए, है जब लेकिन जो जोती की मम्मी थी, ठीक जिसका नाम तक, नाम भी कुछ रख दो, आरकता रख दो, आरकता, वो बिल्कुल कांधारी सुभाव की थी, मतलब जैसे गांधारी थी, आश में पट्टी वाने थी, ठीक, हुआ ये, जोती को भड़का दिये गया, और वो भाग ग अब एक बार इसमें देख लो, देखो, गनेश, कांधारी, मृदूला, रोभी, जोती, डोलका, भागवा, इस अभी भागवा, अमलिदाना, बंड्रफू, इस अभी किसकी परिजाती है, अनार की परिजाती है, तो अनार की है, पूसा, मृदूला पूछेगा, तो यह मेरे साफ से गवाबा की हो जाएगी ठेक भागवा किसकी है तो आपके अनार की है most important कोंसी है भागवा अमलीदाना बंडर आपके यह कांधारी रूबी ठेक पुसा रूबी टमाटर की है रूबी किसकी है अनार की है याद रखना आगे बढ़ो असे यह भी बता दे यह आ अनार बड़फए लगता है मेरे से फेस्ट घेक पेस्ट में conflexców यह लगता है किसै वाइलो कोला Aisokratis है किसे लगता है वाइलो वाइलो कोला आईशो क्रैटी षेक से शी SM Ming का आप आप जानते हो इसमें क्या होता है कि पैंसिल साइट के चैन्द हो जाते टेक अंदर फ्र यह किया जाता है फ्रूट फ्लाइट की बात करें तो जन्तोमरास ऑक्सीपॉंडिस भी प्यूनिय की आर्सा नोडल ब्रैट बोलते हैं यह याद रखना बैक्टिरिल ब्रैट को इसमें नौडल ब्लाइट यह ब्लैक स्पॉट बोलते हैं ठेक पिजियोजिकल डिसॉडर की ब पॉरान से हो कि इसके लाबा calcium और potassium भी लिखा हुआ है ठेक यह राजस्तान बहुत होती है और इसको इसको इस पर के लिए borax डाल दो इंटरनल ब्रेकडाउन जो है अंबे बहार में जो है काफी ज्यादा लगता है जनुबरी जून में जो आती है अच्छा आगे आ जाओ तुम बेर इसमें गवाबा नहीं बताए हम गवाबा उनको पहले बताते है क्योंकि गवाबा इसमें होगा मेरे साब से हाना कि देखा न बेसिक तो कम आगे पढ़ाएंगे कभी क्योंकि टाइम नहीं मेरे पास और लग जाते हैं ठीक है आगे पढ़ाएंगे देखना बेर में आ जाओ बेर का फाइंटिविनम क्या होता है जिश्यपस मोडिटी आना होता है ठेक बेर की फेमली क्या होती है तो भाईया बेर जब खाने जाते हो तो बिल्कुल फेमली आपको रहम नहीं करती है तो क्या हो जाएगी रहमने का हो जाएगी एक प्रवधन किससे करते हैं तो रिंग बडिंग से करते हैं ठेक और यह ड्रा टॉलेंट भी है दूदिया यह फ्रूट प्लायर के विद रसिस्टन ब्राइटी है इसकी ब्राइटी में ट्रक के माध्यम से याद करवाई हैं देख लेना जाके बेर पढ़ना उसे के अंदर बता लेड़ ब्राइटी कौन सी उम्रान है याद रखना टेक मिड़ वाली कौन सी है तो जोगिया है सब ट्रिक से याद करा हैं ठेक कौन सी कौन सी बात देख लो गोला केथली सेव मुडिया बनार्श्ची जोगिया महरून सभी याद करा चुके हैं उम्रान की बात करें तो उ पांडूरी मिलडी, ओडीम जोजवा से लगता है, ओडीम जोजवा बराइटी, इंडीका, इंसेकट में आई मुलजुज लाया और अक्टूबर में जो है हात लगाया तो अंबे फार्म में घ्रिक और पांच मेने बाद नियुक्त आप देखो यह जी अप आपके परिष्छा के लिए क्योंकि आपको ग्यारा तारी को आपका एक्जाम भी है आप देखो गवावा बिल्ट जो है फिजोरे मॉक्षिस वर्म बाराइटी से होता है बिल्टिंग बात करें तो भाया यह प्लांट में जो एंगलीस होती है उसमें दिखाई देते हैं ठीक से लिए दो नहीं लगता अच्छा इंश्ट-पेस्ट में आपक्रे बात करें तो तो यह Conक्रत कम हें परिपांन काम कुसीं से करता ह dudको जैसे की गल्ट जो है इसमें प्रबर्धन किसे करते हैं इस टूलिंग से करते हैं और पूर जैसे करते हैं अच्छा बूर Nossa 50 में अच् होता है अलमइंडिया में उत्र ब्लधिकल में होता है प्रद्ध कांट है और चिप्तिदर हरिजा हफसी को देखे कर पूराशे बता थे लेस्य जो है इसमें बहुत से red spot पाया जाते हैं हरीजा जो है यह बिहार में बहुत famous है हफसी जो है वो लाल गुदे वाली प्रजाती होती है बेहत coconut जो है वो seedless variety है बेहत coconut कैसी है seedless variety है लेलित जो है पिंक फ्लेस होता है याद रखना कोहिर सफेद किसा करास है तो कोहिर पहले आया किसकी है ठीक वो गॉबा की है हम पूसा मतलब बोल दिये थे अच्छा अलावा सफेदा जो है वो अलावा बराइटी जो है काफी famous है कहां अलावाद में अलावा सुर्क जो है यह डीप पिंक फ्लेस बराइटी इसके अंदर बड़ा हलका सा पिंक पिंक होता है ठीक एपल क सब्सक्राइब बहुत लगता है वराइटी में बहुत याद रखना ठीक लली त्याद रखना और आपका यह अरका मर्दुला याद रखना ठीक एपल कलर रखना बाकी सबको यादी करनी है अच्छा ब्रॉंजिंग जो है जिंक करनी से लगती है इतने मेरे पॉइंट होता है कि ब्रफित नहीं है आपका द नहीं है पूर हम लोगोडी बोलते है यह इंडिजिन शूट अफ इंडिया बोलते हैं ठेक अCs अच्छा प्रॉपगेशन जो है यह पैच बिटिंग से करता है नौर्स इंडिया में इसका मतलब प्रॉपगेशन होता है अच्छा आवला जो है वह विटामिन C इसके अंदर पाई जाती है बहुत अधिक मातरा में लगवा आट सो मिलिग्राम लेंगे सब्सक्रती बिटामि कि इसमें पाई आप जाती है विटामिन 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 विकिसमे पाई जाती है वह बेल में ठैक और के इसके लाब कि लावा जो है इसका सब्जी और अगर फूट के बात करें वह केदी के लिए यूज होते हैं ठेक बात करें तो बनार्सी कंचन चकिया हाथी जूल कडाका बनार्सी कडाका जो है बेर की है बनार्सी किसकी है इसकी है कंचन इसकी भी है ठेक चकिया और हाथी जूल हाथी जूल बहुत पूछी गई है चकिया पूछी गई है मंचन पूछी गई है कंचन ज जो है बॉरान की कमी से होता इसमें फ्रैंसिस बराइटी जो है highly suffered होती है ठीक छोड़ो insect pest की बात करें को bark eating caterpillar indovarilla quardinota indervarilla quardinota टीक ग्रेप की बात किलो ग्रेप पे जाओ खतम ग्रेप जो है हमने अच्छे से इसकी trick बताई है कहा है कि बराइटी याद करने की miscellaneous में ट्रिक में देख लेना जागा है ठीक है याद कलेना हम तुम यहाँ पर और पॉइंट बताते हैं जैसे कि बिटी कल्चर उसके पूरे cultivation को बोलते हैं और फेमिली इसकी BTS होती है ठीक आइडियल टाइम अगर पतजड हो जाता है इसमें ठीक प्रोपेगेशन हार्ड बूट कटिंग से करते हैं याद रखना थामसर स्टीलेस पूरे व्ल्ड में सबसे अधिक उगाई जाती है ठीक पुट्र के मच्छे से बता हैं कौन-कौनसी दारू के लिए अच्छी होते हैं कौनसी सफेद के लिए वाइन के लिए सब बता हैं अच्छा ट्रेनी सिस्टेम में वावर सिस्टेम अपनाते हैं याद रखना अच्छा इसमें ग्रेप में मैंगनेशन की कमी पाय जाती है ठीक टार्टरिक एफिट पाय जा ऑच्छा वराइटी की बात कराएं अरका तरशन्ह बताया धाएं अरका तरशन्ह दिलख्ष कर दिया था कुछन्ह ग्रेस खाली कंचन्ह किसकी यह अभी बताया है अवला किया आउफाथ जो है कि असल मस्कए है को बता पिजियोलाजिकल डिसाउडर बहुत इंपॉर्टेंट है एंनीड चिकन डिजीज जो है बोरान की केमी लगता है बेरि या ब्लॉसम ड्रॉपड दिजीज जो है बो आपका इंपॉर्पर पॉलिनेशन से लगता ठीक है पिंक डिजीज यह ग्रेप में लगता इतना इंपॉर रे साभल रखता है これ टौं शंग कंसिए है कैलिक्स इंडिराप टॉके है इंडिरट्फ से लगता है की यह मी ठ्र्प्र का क्या होता है रखिपि आप अब देखो शिब लगता कम और कबहूं इकजाम में नहीं आएगा ठेक आगे आजाओ अब ये खताब हो गया इसमें इस नहीं था आपके अब इसमें ते था आप आजा आप कोकोनट के बार में थोड़ा सा देख लो प्लांटे संक्राप में थोड़ा सा देखो ठीक सामने PDF दे देंगे या जिसके बाद किताब नहीं पढ़ लेना जो मोस्ट इंपोर्टेंट है कोकणट देखेंगे इंपोर्टेंट है को का फंसट्याइं च्रहों क्या हूता है क्रोकसट दिखे रहा ह необход फेमिक और दिक focus पिर फिलपिन्स फिर इंडिया केरला जो है वह 42% एरिया कोकॉनेट का सेयर करता है चोगट ग्रीन यह ड्वार्फ वराइटी है चोगट इन प्रताब दोनों की ड्वार्फ वराइटी किसकी कोकॉनेट की अच्छा इंसेक्ट वेस्ट कीकर बात करें तो राइनोकर्स बिटल रेड़ पाल्म वीवल ब्लैक हैड़ेट केटरपिलर और कोकॉनेट माइट इसने हमें दो फैंट विन यह म्याद है राइनोकर्स वेटल का क्या होता है और एक्टस राइनोकर्स होता है राइनोकोफस फेरुजेनेस होता है लागपद देख लें सामने लिखा हुआ हाँ य बार पढ़ लेना है ठीक है बार्टर को और बोरान के में से लगता है जो मोस्ट इंपर्टन है वही बता रहा है सब मत पढ़ना बार्टर को और बोरान के में से लगता है बिटर प्रिट केल्सिम के में से लगता है ठेक पीर और पीच सब के दिये हुए सें जोस इसकेल आप देखो अब बात करते हैं वेजटेबल प्रड़क्शन की तो जो मिसलेनिस पॉइंट है वही पढ़ने देखो बेश्टेबल जो है रिसोर्स होते हैं इसके बिटामीन मिन्नल्स का काफी रिसोर्स होता है इंडिया जो है वह सेकंड लार्जस प्रडूइसर है वेजटेब इस बार प्रडुटेबल प्रडूटेबल प्रडूटेबल में इसमें लिखा हुआ है इस बार जीका डाटा है उसमें उत्तर प्रडिस नंबर उन पर ठीक है को यह यह सब चीज़ा कामकी यह नहीं यह को ट्रक डिजन चिली में भीडमी बिथाइं सी होती है थिक गार्लिक में ङयुआ शुड़ो चीज़ाई पर लेना कॉट्स कर प्र Kia औ park फॉल्राmbol यह पूरा क्लासिफिकेशन है पढ़ लेना एक बार ठीक एनुवल बेक्टेबल कौन सी होती है क्रॉप यह क्रॉप यहां से स्टार्ट है अब देखो कुछ फूर बता देना क्योंकि हम वहां से बोलेंगे देखो क्या होता है पहले को लेंट के फेमिलिए क्या होता है छी ने चुट जाता है जितने भी प्रोडिश के बात करें तो भाईया कितने होते हैं 24 क्रमसम होते हैं टमाटर में जितने में सोईने सिसम में 24 होते हैं सिरीव आलू और तमाखो को छोड़कर इसमें 48 होते हैं ठीक है अच्छा तो फूट कैसा होगा है बेरी बेरी मतलब है जिसके अंदर 20 चित्रे भी पाए जाएगे ठीक अब देखो रेट कलर किसे होता है लाइकोपीन के अगाण होता है और लाइकोपीन जहाए 24 डिग्री सेल्सिये टंपरेचर अच्छा रहता है 27 को पर लाइकोपीन नहीं बनता अच्छा बराइटी इसके लिए जो बहुत अच्छी है वो पूसा रूबी है रूबी देखो उसकी अनार की थी पूसा रूबी किसकी है वो टमाटर की है इसकर अरका विकास है टमाटर की पूरी ट्रिक हमने डाली है 15 मिट में लगवक 25 से 40 बराइटिया को जबान पर रट जाएंगी ट्रिक डालने है जाके देख लेना दो वीडियो में एक ये दो वीडियो में है जरूर देख लेना ठेक तकि बराइटी किलियर हो जाए अरका विकास पूसा रूबी दोनों बराइटी कैसे है पॉपलोने काफी सिल्ड रेट की बात करेंगे तो 3.5 से 400 ग्राम सिल्ड होती है और अगर हाइब्रिट की बात करेंगे दो लिखी नहीं बता दें कि हाइब्रिट जो होती है वो 100 से 1.5 सो ग्राम पड़ती है नारमल 3.4 बराइटी की बात करेंगे तो बराइटी पूसा रूबी है पूसा एक किसा क्राफ है यह निमटोर रसेटिन बरायटी हिसा ले लित ठेक अच्छा पंजाब छुवारा और रोमा यह प्रसेशन के प्रित काफी सुटेबल होती है फ्लेवर सेवर जो है यह राय पेनिंग काफी देर से होती है इनमें ठेक डीजीज के बात करें तो बैक्टिरियल ब् करने के to разработчики बडाल को भीका बहने कापर बैटेरो माइनसीन अलका है ईक और आता है कापर आक छीफिक लोटेक लिफ कर लॉह यह बाइरस से लगता है यहाद रखना निफ या अब रॉल को अलगता है झाह illustrates प्रहूंज लिखा हुए इसम् nhi निशसाद से लिखा हुआ कों लड़किए तुमको तुमको बढी चिड़ः लड़कों कसा वो तुम तुम्हें ले रही है तु सर्पेंटाइन लीफ मनेर क्रहने मजब एक ल्टला लाए याद के पुफि Wäh ब्रेंजल में जो पील ब्रेंजल में जो सकता है यह इंतर रही में आहिण सब्सक्राइन ग्रू मेंूं यह सी जो बैग नी रहा होता है वो एंतोसाइन के करण होता है बैग न जो फूट है बिटामिन बी इसके अंदर काफी ज़्यादा मातर हम पाजाती है सीडरेट केकर बात करें तो 200 गरम प्रती हेक्टरेस में सीडर परती है जो कि नरसरी लगाने के लिए काफी अच्छी है अच्छा बिराइटी की बात करेंगे तो पूसा परफिल लॉंग, पंत समराट, आजात करांती, ब्लैक ब्यूटी, अरका सील तुमाहें लिए इंपर्टन क्या है पंत समराट, आजात करांती, ब्लैक ब्यूटी तीनों बहुत important variety है पंत सम्राइट में Phomopsis Blight नहीं लगता और built फीर नहीं लगता इसके लावा जो hybrid प्रजाति की बात करें तो पंत रितुराज पूसा बिंदू, पूसा बिंदू इसकी है अरका बिंदू किसकी है वो on-in की है पूसा बिंदू इसकी है एक हमने 70 variety है अलग से लिखी है अभी वीडियो लाएं नहीं ले आएंगे most confusing variety अच्छे से याद हो जाएंगी अब देखो पूसा उपकार कैसी है यह आपकी बैगन की प्रजाति है इसका अब एक प्रजाति है इसकी पूसा बहरब पूसा बहरब जो है इसमें फूमफसी ब्लाइट नहीं लगता अरका नमनीत यह हाइस्ट इल्डिक यह ठीक है अरका नीलकरन जो है यह निमेटर रस्टिन ब्राटी है अरका कैसब इंपोर्टेंट क्या है एक बार फिर सुनो है बेड में क्या है पंत्रितुराज, पूसा बिंदू, पूसा भहरब और अरका कैसब तिनों चारों याद रखना है ठीक है इंसेक्स पेस्ट की बात करें ठीक इंसेक्स पेस्ट की बात करेंगे तो इसमें लगता है फ्रूट एंड सूट बोरर यह लगता है लिसो नाइड स और बॉनाइल्स है लिसो नाइड ओर बॉनाइल्स है अच्छा अब बॉर रहे तो लेका आयोजगा हो आप देखो हडा बिटर जानते हो याद रखना एक बार देखेंदेग्जं लीफ हापर यह याद रखो कि बेगान वह होता है ठीक है बैसे तुब मईक्रोण प्लाजमा से लगता है ठीक लेकिन फैक्टर जो है यह होता यह होता है स्जानर कौण से खती है अब आचकर चिली में सोल सब्स्सिम नम् क्याट्रियम होता है इंध्र्ट नो जो है ब्लेक देखो एंफ्रक जो है जो डाई ब्लेक बोलता है यह बने कन्टूल करते है इंड्या जो मेंटर प्रणुसर है इंड्या जो मेजर प्रौदूसर एक्सपोर्टर एकुस का चिली का एगात रखना अब थेकुंश सटी ड्र जो में सिर अजित छी त होती है 15 फिल्स अगर अगर हाइबिड की बात करें तो 200 ग्राम पड़ता है ठीक है और आम से इसको टाइंट करते हैं एक मेंट पानी पिले अब देखो बिराइटी बिराइटी जो है कैलिफोर्निया बंडर अरका मोहिनी अंध्रा जोती पूसा ज्वाला ज्वाला मुखी अरका लोहित भासकर पूसा ज्वाला यह 4 इंपॉटेंट है अरका मोहिनी भीयाद कर सकते हो इस गला प्रजाती है भूत जो लोकिया भी मिर्च की प्रजाती है पूसा ज्वाला थिप्स रसिस्टेंट बराइटी है ज्वाला मकी हाई देंस्टरी प्लांटी के लिए अच्छी है अरका लोहित प्रिंदी बोलते हैं इसके लावाँ इसमें ब्लिष्टर विटल और येलो वेन मोजग बारस लगता है ये वाइड फ्लाई से ट्रांस्विट किया जाता है और ब्लिष्टर विटल कभी कवार पुछा आता है माई लेब्रिस पस्टू लाटा ये इंपोर्टन नहीं है सीडरेट की बात करें मौस्ट इंपोर्टन सीडरेट है खरीफ में 12-15 किलो और स्प्रिंग सीजन में 18-20 किलो ठेक ब्लाईटी की बात करेंगे तो पूसा सौनी बरसा उपहार पंजाब प सावनी पूसा सावनी और अरका नामी का अभे ठेक परवनी करांती इंपार्टन है हिसार उननुदी कभी कवार पुछी ज्यादा नहीं ठीक है अब देखो जितनी भी कॉल क्राफ है सब प्रोटेंडरी नेचर की होती है ठीक मिजर पेस्ट्रो क्राप का है वो डामेंड बै अब देखो अगर बात करें कि इसमें एक लगता वाइट रस्ट वह एल्भी को केंडिडा से लगता है यह सभी कुरुसिवर्स में लगता है ठीक है अच्छा इस एक प्रेस में डाबेंड बैक मौत बताई चुके हैं यह पुरा देख लिए ना हमसे के बच प्याव डिरेक प्रोपर्टेटि जो है इंडोर्ट रिकारविनल बोलते हैं इंडोर्टि करवनल के बात करें तो पांश साड़ा सास्टो गराम पढ़ती है है वाइटी में गोल्डन एकर कोपनेगर मार्केट प्राइड आफ इंडिया भाई साव हमने इसकी बरायटी ट्रिक में याद करे हुँआ है के गवेस की प्रोइटी याद करताा पूसा रतनार पूसारेड पूसा संबंध मुक्ता रतनार चैनल पर दोफले चैनल पर डाल देंगे फिर से खोनमने टाइम जाएगा गाटर रतनार याद रखना जिला प्राइड आफ इंडिया याद रखना इभी मोस्ट इंपर्टेंट है को पनेगर मार्केट गोल्ड नेकर ठीक अब देखो अरे चला गया आगया देखो काली फ्लावर में होता है ब्रेस का ओलरेंसे बाराइटी बोटराइटीज क्या होता है फान्टिफिक ने ब्रेस का ओलर कवर कर देते हैं उसे ब्लांची बोलते हैं ठीक अच्छा फ्रूट जो काली फ्लावर को उसे कर्ड बोलते हैं ठीक फ्रूट आप काली फ्लावर क्या बोलते हैं कर्ड बोलते हैं तीन विजन की क्राप है जानते हो स्कूपिंग जो है यह मुख्यता काली फ्लावर में करते क्या करते हैं संटर मोल को हटा देता है अच्छा Uneason में पुषा हिम्जोतः पुसा यस्णो भाल यह डुखे कैसी है अपने आप ब्रांश करू लेती मिछले हिम्जोति पुसा यस्णो पुषा याद रखना लेट बात करेंगे फुसा हम्योती, फुसा सनोबाल दून में इंपोर्टेंट है हम्योती जो है वो अपरेल से जूलाई में आराम से ग्रो कर दिया बात करेंगे तो ब्लाइंडनेस मौस्ट इंपोर्टेंट डिसॉर्डर है भाई साब काली फ्लावर के यह बात आप यहात रखना है देखो, blindness blindness जो होती है, भाई सब इसमें होता क्या है बिल्कुल चूटा सा बटन चूटा सा फूल बनता है मतलब बिल्कुल अंदा हो जाता है कोई भी ट्रेमिनल बड़ बनी नहीं पाती यह देखो low temperature of frost के अकार होता है बटनिंग क्या होता है, बटन क्या का फूल बनता है nitrogen के कमी से हो जाता है hollow heart जो है, इसमें एक से ऐसी वीज़ करते है nitrogenous fertilizer, तो hollow heart हो जाता है ठेक, अच्छा wiptyl, molybdenum के कमी से होता है chlorosis, magnesium के कमी से होता है raciness, वो important है नहीं भिलाल देख लेना लिखा हुआ है browning, browning के कमी से important क्या है, important आपके लिए browning, browning के कमी wiptyl, molybdenum के कमी buttoning, nitrogen के कमी, ठीक, तीन most important है इसके लाबा, चाहे याद करो, चाहे ना याद करो को दिक्कत नहीं, आगया जा, onion onion, ऐलियें होता है, onion, cool season crop है, अब देखो जिसकी outer skin में, जो color होता है वो curiosity count होता है, ठीक है onion, जो है, very useful होता है, किसमें, sun stalk में, bolting जो है, onion में खुब, इसमें क्या, low temperature में bolting हो जाती चिते-बितर जाता है, अच्छा, onion और garlic, जो है, इसमें purple blush लगता है और वो किसे लगता है, वो लगता है alternate area poris है, किसे लगता है alternate area poris है, इसके लावा onion जो है, वो सबचे ज़्यदा बड़ी market महराफ्टरम है, और महराफ्टरम जगा का नाम है, लासल गोन ठीक, फिर लिखी होगी साथ, नहीं लिखी है, कोई बात नहीं लिखी है, कोई बात नहीं, पता है तुमें क्या नाम है, लासल गोन, यह लिखी है, कहा है लासल गोन है, ठीक है, यह ले डावलस अन, जी ओ, अन, आप देखो अब अगर बात करें, तो भाया, यह बात आप जानते हो कि onion में जो seed rate होती है, वो भाया पूसा रतनार, एन त्रेपन, कल्यान पूर रेड राउंड, पूसा माधवी, अरका बिंदू, most important कौन सी है पूसा रेड़े याद रखना, नासिग रेड़े याद रखना, एन त्रेपन याद रखना, और अरका बिंदू याद रखना, ठेक, most important खरीफ में आ जाओ, तो रभी की हो गई, खरीफ में, अरका कल्यान, ठेक है, और याद रेपन दोनों में लिखी हुई है, दोनों की होगी, अरका प्रगती, most important अरका प्रगती, जो बहुत सीजन में होती है, वाई सब, अरका प्रगती, दोनों में, अब आ जाओ, आगे, कल अंदर गार्लिक में होता है, एलिशीन, अलीन जो है, बाटर-solving, अमिनोचीड है, या गार्लिक पाय जाता है, अब रेडिस की बात कर लो, ठीक, रूट कर आप तो रेडिस में आ जाएगा, रेडिस, रेडिस का भाणिवनें क्या होता है, रेपन सटाइबर्स होता है, रे बात करें, साड़े-पांस से ग्यारा किलो सीड पड़ती है, ठेक, अच्छा, रूट रेडिस प्रेडिस प्रपेर्ड फॉर सीड प्रड़क्शन, अच्छा, याद रखना, जो रेडिस की रूट है, अगर सीड प्रड़क्शन के लिए उगाई जाती है, तो उसके में पूसा रस्मी और पूसा हिमानी, चौरव मुस्ट इपोर्टेंट है, मा की कौन-कौन सी है, अरका निसान थे, यह मुल्टिपल डिजीज रेसिस्टेंट ब्राइटी है, पूसा चेतकी, समर के लिए चीए, चेतकी तुपारी में पाउं जले, हैसे या पाउं जले, पाउं अंबली फेरी होती है, क्या होती है, अंबली फेरी होती है, करट से यह वीवरेज बनता है, जैसे हम लोग कंजी बोलते है, यह ब्लैक करट से बनता है, अच्छा, करट जो है, एनुल क्राप है, रूट प्रोडक्शन के साब से, और बाइनल कैसे है, फ्लाबरिंग और फू ब्राटी पुसा कैसर, पुसा मेगाली, चैन्ट से, O.T.1, most important कौँजी है पुसा कैसर, पूसा मेगाली, पूसा मेगाली में सफसेधी, विटामिन एप आजाती है, पूसा कैसर जो है, जो अरली सोयं के लिए, फुटेवर है, बात को कोकरविट्स की, कोकरविट्स में आता है पहले बाद कद्दू की, सभी family कैसी होगी कुकर बिटेसी होगी, कद्दू में पहली बिराटी यह पूसा बिशेज, पूसा बिशेज की प्रजाती है अब कद्दू की है, ठीक है, यारी pumpkin की है पूसा चिकनी जो है, और का चंधन जी जो है तुरया के बीड़ाटी है तुरया में इस्पंज गाड़ की इस्पंज कैसा होता है बिलकुँ चिकना होता है ठेक और चंदन जंदन भाईया बड़ा सिखाता है तो पुसा चिकनि और का चंदन बिकन और ग्रीन दिल पसंद हिसार से लक्षन यह सबी प्रजादी जो है टिंडा की है राउंड दिल पसंद जो है वह आपकी उसकी भी है वह दिल खुस है अच्छा दिल खुस उसकी है ग्रेप की ठीक है तो बिकन और ग्रीन दिल पसंद हिसार से लक्षन यह प्रजादी किस बस इसना important है अच्छा को कर्बिट फ्लॉइ प्रेक्टोस हेरा कोई important नहीं फिलाल कुछा नहीं जाएगा को कमबर की बात करो आज आज आउ इसना आप देखो बात करो को कमबर की को कम बोग हीरा वोलते है ठेक primitive sex from कुकुम्बर जाएक, कुकुम्बर जाता है, इसमें काफी फिसल्रीना के डिस व्राइटीरगों, फिलोडिजीज नहीं, फिलोडिजीज मतलब होता, यह केलिसीम के मेंसे कुकुम्बर में लगता है इतना जानो ठीक है अच्छा इसको वैक्टर क्या होता है वह एफिड होता है और सीड्रे धाई किलो पड़ती है यह पड़ती है अच्छा बराटी पुसा सहयोग इसके लाप पिंसेट पिंसेट पुसा सहयोग दोनों मुस्ट इंपरटे जपनीश लांग अगरि अगर होता है मेटरल कमें से पनच में दोनेश सावंड़ भाटाइ अगर होगा तो हैं दोल साउंड होगा कि मेच होगा है हैं और दम डम की आवाज है थो यह आपका मेच है जो रहता इए लकल रख ना पे याद रखना या 5 यह मार करें ओकुल ना बड्ट निक्रोकिस जो है बाटर मिलन में एफिड के दौर लगती है ठीक है सीड्रेंट बाटर मिलन की कित्यों होती है चार से सारा चार किलो होती है किरे कित्थी धाय किलो थी ठीक है ब्राइटी मुझ्ट इंप्रेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंट इंप्रूव्ड सिपनर इंपोर्टन क्या है सुगर बेभी मोस्ट इंपोर्टन है बहुत सूट होते 11-13 परशन इसमें TSS बाए जाता है इसके लाए दुरगापुर केसर भी यलो वाली बराइटी होते पीले रंका गुदा होता है ठेक मतलब कि मस्का मस्का क्या खरबूजा अब देखो इसमें TSS बताओ फूट में TSS हो जाता है तो इसके लाए प्रेटी होता है सुटनेस बढ़ जाती है मीठा पर मढ़ जाता है मस्कमेलन हार्वेश्ट की का फूल सुलिप स्टेश पर करते हैं हरा मदु में नहीं करते है मस्कमेलन की है हरीश्ट ही मदू सीड्रेट की बजाती के बात करें सीड्रेट जो है 1.5-2kg 2.5kg, 2.5kg और 4-4.4kg सीड्रेट अगर डीबिलिंग में सब आना है तो एक किलो परती है बराएटी दुरगापर मदू इसके लबाद लगती है इसमें आपका हरा मदू ठीक है यह नारा मदू लिखा है हरा मदू होती है लेट पराइटी है अरका जीत यह excellent flavor सबसे अच्छा flavor हो very sweet पराइटी है अरका जीत पुसा अधुरस भी है पुसा रसराज भी है पंजाब सुनेरी है अरका राजहनस है अब मतलब लिजनेरिय सबसे लौका बोलेंगे सीटेर घंटे से लगातार बोली रहे है इसमें जो प्रिजातिया है फुसा समर प्रलफिक लौग समराब पुसा मंजरी बहुत अच्छा नाम है मंजाब और आरका बाहार पुसा मैग दूत याद रखना इंपर्टेंट क्या है important समराथ है पुसा मेगदूत है दो important है इस गला पुसा समर नहीं दो important है P मतर में आ जाओ सबसाद सब्जियों में मतर जो है बहुत सब्जियों पाई जाती है 7.2 के आसपास ठेक है हर्टेंस में साइंटिपी ने लेकिन जो बैसी वाली मतर है मतलब खाने वाली जो होती है सब्जी वाली होती है उने 7.4 या 7.2 के आसपास पाई जाती है गला लेका सहीद कर लेना सबसादिपी मतर उत्तर पिदेश में करण करणा हो सकते हड़ाओ हाँ में चियोटी जो इसे नापते है थोड़ा सा इतने कॉंटर डिक्षन है जाटा आप इससे थोड़ा सा हमें अजीव लग रहा है जो पैसी वाली मतर होती है सब्जी वाली होती है वह सौसे 120 किलो पढ़ती है यहां तुको हम आपनी तरफ से क्लियर कर रहे है सब्जी किलो पढ़ती है और जो आपकी मतर है मतलब की डाल वाली उसमें 35 से 80 सिकलो है ठीक याद रखना बराइटी की बात कर तो आजाद पीवन जबाहर बोन भी ले यह सभी कैसे बढ़ती है बोन भी ले कैसी है सब्जी वाली है ठीक है सब्जी की है आरकेल जो है सिकल हसिया के अकार की होती है सिल्विया जो है पूरी पॉड खालेते हैं सिल्विया में ठीक हर बजन भी इसी की प्रजाती है अपार्णा भी इसी की प्रजाती है पहली डॉर्फ वर्याटी कोंसी अपार्णा है जिसे है एच एफ पी फोर बोलते है राशना जो है प्रेशिषन बाइटि यह अर्च द्रवाली राची नैटी प्रेश adequate लिखा है। अगरी प्रेश्च में होगी अब देखो नेटी अफ्रीका है मैं ए लिखा हुआ है यह क्या होगी मेरे साब से काव पी होनी चाहिए यहां पर क्यों किसी डरी 12-15 किलो होती है अच्छा जलो ठीक कावपी मालो कावपी कावपी फैमली क्या होती है लेग्युमेनेसी होती है नेटिफ क्या है अफरीका है और समर में 20-25 किलो तो अगर vegetable के लोगा आ रहा हो, अगर fodder के लोगा आ रहा हो, 20 से 30 के लोगो होती है, ठीक है, kaupi, पेश्ट आप kaupi दो नीचे लिखा हुआ, kaupi में क्या लगता है, वो आपका pod fly लगता है, funtifinium लिखा हुआ है, ौप्टिन ली लिखा हुआ है, पूसा important variety है इसकी पूसा रितुराज, पूसा रितुराज इसकी है, पंद रितुराज किसकी है, बैगन की है, ठीक, खासी और खासी गौरी और पूसा बैसाली, पूसा बैसाली important है, पूसा बैसाली important है, याद रखना, पूसा दो फसली, पूसा कोमल, बैसाली, पंद रितुर सिड्रेट 15-20 किलो पढ़ती है ब्राइटी पूसा मौसमी ठीक जारओ पालाख में जो है सीड्रेट 25 किलो फाइंटी ने बीटा वलगलेर्स भाईटी बैंगलेंसि है भाई सब्सक्राइब्री वर्याटी जीव है अच्छा ब्राइटीम है आजाओ व्राइटीम है इसकी मोस् सबसे अधिक इंडिया करनाथ का तेक फिलॉरी कल्चर का जो सबसेकिए फ्लोरratos करें यो उसेमें बंगाल सबसेक्वार होटा है यो उसे में दो्क बिजतिक फ्लोरक्सले को औपलावर कॉता है ये नंय वाक cheer एरिया कबर करती है वह जैस्मीन है ठेक होगर्थ कर्स को हम लोग लाइन आफ व्यूटी बोलते हैं बुक जो है बीटिफल गार्डन वह एमस रंदावा ने लिखी थी बीपी पाल जो है प्रद्रसनी ब्राइटी जो रोज की ब्रोज की ब्रीडिंग के पिता जी कहा जाते है बात करो रोज मुगल गार्डन मुगल गार्डन जो है वह पिंजोर हर्याना में है रोज गार्डन चंदीगड में है मंडोर गार्डन जोधपूर में बुद्ध जैनती पार्ग ब्रंदावन गार्डन निव दिल्ली में ब्रंदावर गार्डन मैसूर में है और नेशनल ब बात करें व्रेक्षय ने कोन से होते हैं तो फारमल में आते हैं मुगल गारडन परसओ लोकिंगे घारे मुगल जो आखे यह वो पीचे बागे तो मुगल जो है वो परसों जो है पीचे से भागे नहीं परसियन हो गया पिंजोर हो गया इन्फर्म में जैपेनीज और इंग्लीज इंग्लीज और जैपेनीज दोने इन्फर्मल ने तो लोगा उल्टा है ना आप देखो फिरी स्टाइल क्या है दोनों तरीका को आपसे मिला दो जो बने फिरी स्टाइल जैसे की पांचेमव में पिलर्म लगे होते हैं ऍपर्टेक्टिव वाल होती है ठीक टर्मिनल बिल्डिंग होती है, जैपेनीज गाडन जो है, गाडन लेंटरन स्ट गाडन पंपीगोडा होते है, ड्राइलेंड स्केम गाडन पैगोडा याद रखना बुध्ध जैनती पार्क निग थे लोग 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 बोलते हैं प्लांटिंग ग्रास की प्लांटिंग को जो लॉन में उसे टुर्फ मेतड़ से करते हैं रोजा इस प्सिर के फेमिली क्या होती है वो रोजी ऐसी होती है उत्पतिस थन क्या होती है इंडिया होता है रोज को हम लोग कुई नाव फ्लावर बोलते है यह सिंबल आफ ब्यूटी है प्यार का सिंबल है जोदा फर्वरी को आ रहा बच्चे यूज करेंगे ठीक नेशन फ्लावर क्या है वो नमंबर से फर्वरी है ठीक है बडिंग के याद रखना भाज सब्सक्राइबर से फर्वरी है रोज के पूड को हम लोग हिप बोलते है ठीक हिप करें हो अच्छा डशा लॉक्टर बीविपाल जो है रोज से रिलेंटर नहाऊ पंतरा मिनट रट जाएंगे तुमको पिली कौणसी कट कौणसी अमेरिकन कौणसी इंडियन सब बता दिया हमने देख लेना जागा अच्छा थौरनेस व्राइटी सुचित्रा है और पुसा मोहित है ठी ग्लेडियोलोस की भी ट्रिक बता है देख लेना बच्चा देख जरूर लेना ठीक यह बता है फैमिली क्या ए इलीडियस ही ए इलीडियस ही किसकी फैमली होती है घ्लीडियामाना ध्रेटी हो जाती है गर अब देखो अगर ब्राइटी की बात कर रहे तो इसमें एक प्रीधरसी ने सुचित्रा दोनों happy और friendship सभी इसे के ब्राइटी हैं ट्रिक बताएं आएं से देख लेना है क्राइज एंथिमय ट्रिक बना चुके हैं पर अपलोड नहीं किर कर देंगे टेक है, फान्टिविनेम क्या होता है, डेंडर रेंथिमा, ग्रेंडी फ्लोरिया होता है, कामनेम गुल्दाओधी है, उत्पत्तिष्थान, चाइना होता है, प्रपगेशन रूट सकर से करते हैं, डाइना, राल्ची, इंद्रा, बसंती, बीरवल साहनी, रेड गोल्ड, इंद्रा, बसंती, बीरवल साहनी, महत्मा गांधी, बीसी के ब्राटिए, इसाब बता देंगे, अब बचा है आपका क्या, प्रजरवेशन, प्रजरवेशन है, प्रजरवेशन में ज्यादा इंपर्टन तो है नहीं, जिसे कैनिंग क्या होता है बाई साब, तो कैनिंग जो प्रजरवेशन में टाइम लेते हैं, अच्छा, इस्टरलाइजरेशन क्या होता है, यह भी फ्रूट बेस्टेपल में करते हैं, 100 तंपरेशर फे, फ्रीजिंग कूलर से 15 डिग्री, रेफ्रिजरेशन 0-5, क्राइव प्रजरवेशन, बाइटी सिर्वेशन माइनस का, ठीक ह प्राहे का, फ्रूरी कल्टर का और प्रिजरेशन का, ठीक है, इसपाइस का हम करवा चुके हैं, एक अंदर प्लेलिस्ट बनी हो, देख लेना, अलांकि बड़ा स्टार्टिक में करवायते हैं, फिर से करवा देंगे, ठीक है, भाईया इसको सेर कर देना, बड़ा मेहनत देना अच्छे से, और सब्सक्राइब करो, अच्छा है लगता ना, ठीक है, रादे रादे, थेंक्स टू और, बाई